आप लोग अपने पाई कोईन जितना मर्जी सेल कर इसमें कोई रोग तोग नहीं है लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा कि आप अपने आईडियो को हैक मत करवा लेना सेल के चक्कर में So friends, welcome to this technical YouTube channel and this is me Saurav So friends, आप लोग अपने पाई कोईन जितना मर्जी सेल कर इसमें कोई रोग तोग नहीं है लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा कि आप अपने आईडियो को हैक मत करवा लेना सेल के चक्कर में कियोंकि ऐसा ही कुछ न्यूज सोशल मीडिया के दूप सामने आ रहा है So friends, आज इस वीडियो के माध्धम से सिके रिगार्डिंग और साथ ही Pi Network के निव अपडेट्स के रिगार्डिंग इस वीडियो में बाती करने वाला So friends, आप से निवदन है कि आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप न करें और इस वीडियो को आप पूरा देखें क्योंकि एक इस सिंगल स्टेप आप इसमें से मिस कर जाओगी तो आप एक बहुत बड़े अपडेट से चूक सकते हो और साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दे, शेर कर दे और आप अगर इस चैनल पर पहली बार आये हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ पर नौटिशन बेल को भी अन कर लें लैटेश वीडियो सबसे पहले पाने के लिए और फैन आपने अगर अभी तक हमारे टेलगाम चैनल से नहीं जुरे तो वीडियो के अडिक्शन उसका भी लिंक है आप सिंपल इसमें क्लिक करके आज से ही हमारे टेलगाम चैनल से जूर सकते हो क्योंकि वीडियो मनाने से पहले मैं लग बक सभी अपडेट अपने टेलगाम चैनल के मात धमता अपकर करता है तो देट टूदे सो फ़र पहले बात कर लेंते हैकिंग की क्योंकि बहुत सारे pioneers के accounts hack हो चुके है या suspend हो चुके है क्योंकि hackers द्वारा बहुत सारे website ऐसे create किया जा रहा है और उस websites को ऐसे देखर के promote किया जा रहा है ताकि जैसे ही आप Pi network search करें तो hacker का website है वो सबसे उपर आए वहाँ पे वो लोग तरह तरह के जो links है वो share कर रहे है जैसे sell your Pi, buy Pi coins, sell Pi coins, hide it ऐसे से link को create करके Pines के सामने रख रहे है और जैसे ही कोई Pines उसमें click करता है साथ साथ उनके जितने भी data है वो सारा hack हो जाता है ऐसे ही उस system में जितना भी Pi coins होता है सबको hacker के hacker द्वारा अपने पार ले लेता है सो friends अपने Pi coin को sell कर सकते हो और इसके लिए P2P का system open है friends अगर आपका KYC successfully complete हो चुका है तो आप P2P के द्वारा भी sell कर सकते हो लेकिन आप ऐसा किसी website पे जाकर के फस मत जाना है क्यूंकि ऐसे में आपका बहुत ज्यादा नुक्सान हो सकता है और मेरी माने तो जब तक Pi coin open mannet पे list ना हो जाए तब तक Pi और sales से अगर बचे रहे वही अच्छा होगा और इसके लिए Pi network द्वारा बहुत सारी event चलाए जा रहे है ताकि आपके Pi favor है जब तक Pi coin open mannet में list ना हो जाए और next when Pi code team के द्वारा भी बहुत सारे event चलाए जा रहे है Pi coin की launching को ले करके थाला कि Pi code team की तरफ से अभी तक कोई भी official updates नहीं आया है Pi network open mannet के regarding लेकिन जिस तरह का moment चल रहा है ऐसे लगता है कि बहुत ही चल Pi coin open mannet में अच्छे खसे price के साथ list होने वाली है लेकिन friends मैं यही कहूँगा कि जब तक Pi coin open mannet पे list नहीं हो जाता तब तक आप Pi की value नहीं लगा सकते और नहीं Pi code team इसकी value बता सकता है क्यूंके कोई भी crypto launch होता है उसका value decide कोई भी company या कोई भी bank या कोई भी financer value decided नहीं करता value decide करता है हम और आप क्यूंके मैंने पहले भी आपको बताया है जैसे इसकी buying pressure बहुत ज़्यादा होगी तो इसकी value आपको जाएगी और अगर selling pressure ज़्यादा होगी तो इसकी value नीचे जाएगी तो friends इसलिए मैं आपसे निविदर करता हूँ कि आप अपने coins को आभी sell ना करें शाएद pie coins हमें open mannet पे आच्छा खासा price के साथ list होता हुआ ठिके और next एक friend ने मेरे वीडियो में comment किया है कि मेरा KYC हो चुकी है लेकिन अभी तक मैं अपने coins को migrate नहीं कर पा रहा हूँ तो friends आपकी KYC हो गई है शायद अभी तक approve नहीं हुआ है जब तक आपकी KYC एप्रूब नहीं होगी तब तक आपकी coin migrate नहीं होगी तो friends आप थोड़ा सा वेट करें जब आपकी KYC एप्रूब हो जाएगी तब जाकर के आप अपने wallet पे अपने coins को migrate कर सकते हो So friends I hope कि आपको यह video informatic लगा होगा So friends इस video में इतना ही अपको अगर यह video अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें शेर करें और आप अगर इस चनल पे पहली बार आए हो तो चनल को subscribe ज़रूर करें क्योंकि ऐसी ऐसी अन्निक बले tips और tips की वीडियो को लाता रहता हो day to day और स साथ ही notification बेल को भी अंकर लेकर जैसे ही मैं को नेक्स वीडियो अपलोग के लिए अपलोड करूँ तो उसका notification यूटूब की तरफ से सबसे पहले आपको मिले और आपने अगर मेरे इस चैनल को पहले ही subscribe करके होता आपका बहुत बहुत धन्यवाद सोबर मिलता है next और एक नए वीडियो के साथ तब तक टेक केर, have fun!